अभी तक आपने सुना, मुझे तेज़ आवाज़ बिल्कुल भी नहीं पसंद है, बिल्कुल भी नहीं। मुझे तेज़ आवाज़ों से कुछ होने लगता है और तब मैं कुछ कर बैठता हूँ, खुराना के बेटे विक्रम ने कहा। तभी बाहर से गेट टूटने की आवाज़ आई। विक्रम को पता था ये ऋषि है। अब आगे देख तेरा आशिक, इसका चाचा आ गया मरने, विक्रम ने गंदी हंसी हंसते हुए बोला। ऋषि गाड़ी से उतरा और सीधे अमन सौर के साथ अंदर आया। देखा तो मुग्धा, रचना, वसुंधरा को विक्रम के आदमी पकड़े खड़े थे। सबको ऐसे देख उसका खून खौल गया। वसुंधरा के होठों से खून बहता देख के वो विक्रम की तरफ बढ़ा और उसके कुछ बोलने से पहले ही उसने उसे एक घूंसा मारा और ईशान को उठा के अमन को दे दिया। विक्रम के आदमियों ने जैसे गन उस पर तानी तो विक्रम ने हंसते हुए सबको रुकने को कहा। वाह, अपनों के लिए इतनी तड़प देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। अब सबको तेरे आंखों के सामने मारने में मुझे और मज़ा आएगा, विक्रम ने उठते हुए अपने होठों के खून को साफ करते हुए कहा। मैंने कहा था कि अगर तू मिला तो तुझे तेरे भाई से भी ज़्यादा गिरी मौत दूंगा मैं, ऋषि ने गुस्से में बोला। उसने सौर को इशारा किया तो वो गया और विक्रम के बाप को ले आया। उसे देख विक्रम गुस्से से बौखला गया। चिंता मत कर, ये अभी जिंदा है, मरा नहीं है, पर कुछ देर में मर जाएगा तेरी मौत देख के, ऋषि ने कहा। तू भूल रहा है कि ये तीनों अभी भी मेरे कैद में हैं और तेरा एक गलत कदम इन सबको ऊपर पहुंचा सकता है, तो चल फेंक गन, विक्रम ने बोला। तो ऋषि ने उन तीनों की तरफ देखा और गन नीचे छोड़ दिया। ऋषि मल्होत्रा, मेरे भाई की चिता की अग्नि मेरे अंदर दहक रही है अभी भी। मैं भूला नहीं हूँ उसके चेहरे को आज भी। जब तक मैं तेरे सामने तेरे पूरे घर वालों को मार नहीं देता तब तक मेरे भाई की आत्मा को शांति नहीं मिलेगी, विक्रम बोले जा रहा था। जैसे ऋषि ने उसके ध्यान भटका देखा, उसने गन लेकर उसके सर पर तान दी। अपने चमचों से बोल, छोड़े उन्हें, नहीं तो इसकी छः की छः तेरी खोपड़ी में उतार दूंगा, ऋषि ने गुस्से में बोला। विक्रम ने इशारे से सबको छोड़ने को कहा। वसुंधरा, रचना, मुग्धा को उन सब ने छोड़ दिया। वसुंधरा ने ईशान को अपनी बाहों में ले लिया और उसे चूमने लगी। मुग्धा को अमन गले से लगा लिया। सौर ने रचना का हाथ पकड़ लिया। रचना समझ नहीं पाई उसकी घबराहट को। तभी खुराना साहब ने धीरे से नीचे पड़ी गन को उठाया और वसुंधरा की गोद में लिपटे ईशान पर तान दी। ऋषि ने देखा तो उसने गन उसकी तरफ करके चला दी, पर तब तक ईशान को गोली लग गई थी जो खुराना ने चलाई थी। खुराना भी मारा गया था। वसुंधरा ने जब गोली की आवाज़ सुनी और ईशान की पीठ से निकलते अपने हाथ को उसके खून से सना देखा तो बेसुध होकर वहीं ईशान के शरीर को लेकर फर्श पर गिर के बैठ गई। ईशान, ईशान, इतना बोल के वो ईशान के बेजान शरीर को लेकर चीख दी थी। उसकी चीख सुन के एक वक्त के लिए तो भगवान भी दहल गया था।
वसुंधरा को देख कर लग रहा था जैसे उसने ईशान को नहीं अपनी औलाद को खो चुकी थी। ऋषि पर जैसे महादेव का क्रोध उतर आया था। उसने विक्रम को मारना शुरू किया। अमन, सौर और उनके आदमियों ने विक्रम के सारे आदमियों को मारने लगे। ऋषि बस गुस्से में मारे जा रहा था विक्रम को। जब विक्रम अधमरा हो गया तो ऋषि ने गन उठाई और सारी गोलियां उस पर चला दी। विक्रम मार चुका था, उसके आदमी भी मारे गए थे। ऋषि जैसे ईशान की तरफ बढ़ा तो वसुंधरा ने ईशान के खून से लथपथ अपने हाथ को उठा के वहीं रोक दिया। ऋषि वहीं रुक गया। सब हैरान होकर उसे देख रहे थे। मत आना इसके पास, आपकी परछाई भी मैं ईशान के इस बेजान शरीर पर नहीं पड़ने दे सकती। आपने अपने गुस्से में सब खत्म किया है। मना किया था मैंने, बोला था आपसे कि ईशान के लिए सब भूल जाएं और छोड़ दें सब कुछ, पर आपके गुस्से ने देखिए क्या किया। मुझसे सुनैना भाभी की अमानत को छीन लिया। आपसे मेरा या ईशान का कोई रिश्ता नहीं है। वसुंधरा पथराई हुई आंखों से बोले जा रही थी। उसने ईशान को बाहों में उठाया और बाहर जाने लगी। ऋषि वहीं खड़ा था। अमन, सौर सब सदमे में। मुग्धा रचना की हिम्मत नहीं हुई कि कुछ बोलने की। ऋषि जैसे आगे बढ़ा तो वसुंधरा ने पीछे मुड़ के देखा और बोला, खबरदार जो एक कदम बढ़ाया आपने तो। आज से मैं भी ईशान और सुनैना भाभी की तरह आप सबके लिए मर गई हूँ। मैं आज आप सबसे रिश्ता तोड़ के जा रही हूँ और मेरे पीछे कोई नहीं आएगा। वसुंधरा ये बोल के आगे बढ़ी। ऋषि वहीं घुटने के बल बैठ गया। वो आज जीत के भी सब हार गया था। उसने सब खो दिया था, अपनी भाभी, माँ, ईशान और अपनी मोहब्बत को भी। वसुंधरा जा चुकी थी सबसे दूर, सबको छोड़ के। ऋषि अकेला हो चुका था। उसके साथ अब कोई नहीं था, बस तन्हाई थी और कुछ नहीं। पर कहते हैं हर अंत एक शुरुआत लेकर आता है और जिसे जिसकी तकदीर में लिख दिया जाए वो कब तक दूर रह पाता है। वसुंधरा की तकदीर ऋषि से जुड़ चुकी थी तो वो दूर कैसे जाती। वक्त बहुत तेज़ी से भाग रहा था। छः साल बीत गया था। मुग्धा और अमन की शादी हो चुकी थी। सौर ने भी रचना के माता पिता से रचना के शादी की बात की तो वो भी मान गए। सौर ने रचना से शादी कर ली, पर ऋषि आज भी अकेला था। पर इस अकेलेपन ने उसे और ज़्यादा सख्त और खूंखार बना दिया था। अब हिंदुस्तान से आधे से ज़्यादा जगहों पर उसकी कंपनीज और हॉस्पिटल और मेडिकल कॉलेज थे। वो आज आधे हिंदुस्तान पर राज कर रहा था और सिर्फ यहाँ नहीं, बाहर भी उसके ऐसे हॉस्पिटल और कॉलेज थे। वसुंधरा के बारे में कोई नहीं जानता था। वो कहाँ गई, कैसे है, कोई नहीं जानता था। छः साल बाद मेडिकल कॉलेज ऑफ हरिद्वार। कुछ ब्लैक कलर की लग्जरी कार्स आके कॉलेज के अंदर रुकती है। गेट का सिक्योरिटी गार्ड आके जल्दी से गेट खोलता है तीसरी गाड़ी का। उसमें बैठा एक शख्स नीचे आता है। गुड मॉर्निंग सर, उस सिक्योरिटी गार्ड ने झुक के बोला। उस शख्स ने बस हाथ हिला के इशारा किया और आगे बढ़ गए।
जैसे वो अंदर गया उसे देख के सारे स्टूडेंट और स्टाफ आंखें फाड़े उसे देख रहे थे। कॉलेज को देख के लगता था कि उसे बनाने में बहुत पैसे खर्च हुए थे। इतना शानदार कॉलेज और हर चीज़ वहाँ मौजूद थी। वो इतने एरिया में बना था कि वहाँ कॉलेज के साथ गर्ल्स एंड बॉयज़ हॉस्टल भी था और हॉस्टल भी ऐसे जिसके सामने फाइव स्टार होटल फेल था। हर साल करोड़ों बच्चे इसके लिए एंट्रेंस फॉर्म भरते थे, पर होता सिर्फ उसका था जो क्लियर करता था। यहाँ एडमिशन लेने वाला कोई भी हो, चाहे अमीर या गरीब, सबको बिना एंट्रेंस क्लियर एडमिशन नहीं मिलता था और ये यहाँ की सबसे अच्छी बात थी। यार क्या पर्सनालिटी है मिस्टर ऋषि मल्होत्रा की, एक लड़की ने बोला। ऋषि सीधा कॉन्फ्रेंस हॉल में गया जहाँ वहाँ के बेस्ट डॉक्टर बैठे थे। वो सब उसे देख के खड़े हो गए। Sit down all of you, Rishi ने सख्त आवाज़ में बोला और बैठ गया। मैंने सुना बच्चों ने क्लास लेना छोड़ दिया है, बात क्या है? ऋषि ने सबको डांटते हुए पूछा। सर वो सब डॉक्टर कश्यप की मांग कर रहे हैं कि वो उन्हें आके पढ़ाएं हार्ट सर्जरी के बारे में और चाइल्ड ट्रीटमेंट के बारे में, वहाँ के सीनियर डॉक्टर ने बोला डरते हुए। तो बुलाओ उस डॉक्टर को, ऋषि ने कहा। सर हमने उन्हें ईमेल किया था और किसी को भेजा भी था उनके घर, वो डॉक्टर ने इतना कह के चुप हो गया। तो क्या हुआ? ऋषि ने बोला। सर उन्होंने ईमेल करके मना कर दिया और घर पर वो मिली नहीं, डॉक्टर साहब ने बोला। क्यों मना किया, वो भी इस कॉलेज के लिए जहां लोग मरते हैं आने के लिए? ऋषि ने हैरान होकर बोला। सर वो अभी तक की टॉप चाइल्ड स्पेशलिस्ट है, विदेश से भी उन्हें बुलावा आता है, पर बहुत ही कम अपॉइंटमेंट लेती हैं वो। उनका खुद का एक हॉस्पिटल है, या ये बोलो कि एनजीओ, जहां वो सबका मुफ्त में इलाज करती हैं, डॉक्टर साहब ने बोला। जितना पैसा ले दो उसे, पैसा सब कुछ करा देता है मिश्रा जी, ऋषि ने बोला। सर यही तो खासियत है कि वो पैसों को कुछ नहीं समझती। हम गए थे उसके पास पैसे से भरा बैग लेकर, उसने उन पैसों को कागज़ समझ के आग लगा दिया। वो अजीब है थोड़ी सी, डॉक्टर मिश्रा ने बोला। कहाँ रहती है वो? ऋषि ने पूछा। जी दार्जिलिंग में उनका घर और एनजीओ दोनों है, आप किसी से भी पूछ लें, कोई भी आपको उनके घर तक छोड़ देगा, डॉक्टर साहब ने बोला। पर सर इस वक्त वो सेमिनार में गई हैं, दिल्ली कल वापस आ रही हैं, डॉक्टर ने बोला। तो ऋषि सुन के बाहर अपने केबिन में आ गया। देखा अमन पहले से बैठा था। अमन एक काम है, ऋषि ने बोला। तो अमन उसकी बात को बीच में काट के बोला, उस डॉक्टर के बारे में पता करना है, पर कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि जितना तुम सुन के आ रहे हो उससे ज़्यादा कोई नहीं जानता है उसके बारे में। वो किसी सोशल मीडिया पर भी नहीं है, उसकी कोई तस्वीर नहीं है, बस उसकी किताबें अवेलेबल हैं। अमन ये बोल के चुप हो गया।
कमाल है, कौन है ये जो इस तरह की ज़िंदगी को जी रहा है? ऋषि ने सोचते हुए बोला। ये तो वहाँ जाके पता चलेगा, अमन ने बोला। कल चल के मिलते हैं, ऋषि ने बोला। दोपहर का वक्त, दार्जिलिंग। ऋषि अमन और कुछ आदमियों के साथ दार्जिलिंग के पास सिलगिरी में बागडोगरा एयरपोर्ट पहुंचा। ऋषि बाहर आया और अमन के साथ गाड़ी में बैठ गया। कुछ वक्त में वो लोग एक गेस्ट हाउस के सामने थे। ऋषि बाहर आया और अंदर गया। अमन मुग्धा से बात कर रहा था और ऋषि अंदर अपने कमरे में आ गया था। उसने बिना वक्त बर्बाद किए खुद को फ्रेश किया और रेडी होकर लैपटॉप लेकर एक बार वो फिर से चेक करने लगा डॉक्टर के बारे में, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अमन भी रेडी हो गया था। ऋषि नाश्ता रेडी है, यही मंगवा लूँ या बाहर चल के लॉन में खाएगा? अमन ने ऋषि से बोला। नहीं, चल बाहर खाते हैं। ऋषि ने लैपटॉप ऑफ किया और उसके साथ बाहर आ गया। वो जब से आया था उसने पहली बार दार्जिलिंग की खूबसूरती को देखा। वो जब से आया बस डॉक्टर के बारे में सोच रहा था। अमन ऋषि ने जल्दी से नाश्ता किया और निकल गए अपनी मंजिल की तरफ। रास्ते में सुंदर सुंदर चाय के बागान और घुमावदार रास्तों से होते हुए वो काफ़ी दूर निकल आए। किसी ने पूछा तो उसने एक किलोमीटर के बाद बताया। ऋषि को अब गुस्सा आ रहा था। वो तीन घंटे से घूम रहा था पर डॉक्टर तक नहीं पहुंचा था। दोपहर के कोई दो बजे वो लोग एक घर के आगे खड़े थे। घर देख के कुछ वक्त तो ऋषि उसे देखने लगा। बस इतना प्यारा घर और वहाँ हर तरह के फूल थे। घर पर बेल की लताएं ऊपर तक जा रही थी। गार्डन में कुछ मिट्टी की चीज़ें बना के रखी गई थी सूखने के लिए। ऋषि ठीक जगह आए हैं ना हम? मुझे डॉक्टर का कम और माली का घर और किसी मिट्टी की चीज़ों को बनाने वाले का घर लग रहा है, अमन ने बोला। तभी एक औरत बाहर आई। जी डॉक्टर कश्यप का घर यही है? अमन ने पूछा आगे बढ़ के। जी यही है, आप सब? उस औरत ने बोला। हम उनसे मिलने आए हैं, अमन ने बोला। पर दीदी तो यहाँ नहीं है, वो तो हॉस्पिटल गई हैं अपने, शाम तक आएंगी, उस औरत ने बोला। नूरा, एक बच्चे की आवाज़ से सब पीछे मुड़ के देखे। ऋषि ने जब उसे देखा तो पता नहीं क्यों उसको देख के उसकी धड़कन बढ़ गई। अरे ईशान बाबा आओ, आ गए स्कूल से? नूरा ने बोला। हाँ, और बसु माँ कहाँ है? ईशान ने बोला। वो हॉस्पिटल गई हैं ईशान बाबा, आओ आप, नूरा ने उसका बैग लेते हुए बोला। ऋषि ये नाम सुन के जैसे अतीत में चला गया हो। वसु, क्या नाम है उनका पूरा? ऋषि ने पूछा। मेरी मम्मा का नाम डॉक्टर वसुंधरा कश्यप है, उस छोटे से बच्चे ने बोला जो करीब पाँच साल या साढ़े पाँच साल का था। अमन और ऋषि दोनों हैरान थे। मत सोच, कोई और भी हो सकता है, उसका बेटा भी है, मत भूल। और वसुंधरा मुझे नहीं लगता तेरे अलावा किसी और से प्यार करके शादी कर सकती है, अमन ने बोला।
जी क्या हम इंतज़ार कर सकते हैं? अगर कोई प्रॉब्लम ना हो तो प्लीज़, अमन ने बोला। जी क्यों नहीं, आइए, नूरा ने बोला और ईशान को गोद में लेकर अंदर आ गई। आप सब यहाँ बैठे, हम आते हैं इसे चेंज करा के, नूरा ने बोला और ईशान को अपने साथ लेकर कमरे में चली गई। ऋषि घर को देख रहा था, बहुत खूबसूरत था वो घर। अमन बैठ गया सोफे पर। ईशान को चेंज करा के नूरा बाहर लाई और उसे खाने की मेज़ के पास रखी चेयर पर बैठा दिया। मुझे मम्मा से बात करनी है, ईशान ने बोला। अच्छा खाना खा लो तब बात करा दूंगी, नूरा ने बोला। चाय बनाते हुए उसने चाय बना के ऋषि अमन को दी। नूरा ईशान के लिए खाना लेके आई। मुझे नहीं खाना ये दाल और रोटी, मैं चावल खाऊंगा, मुझे नहीं खाना, ईशान ने मुंह बना के कहा। ऋषि उसको बहुत ध्यान से देख रहा था। ऋषि को उसके अंदर अपना बचपन दिख रहा था। उसे भी दाल के साथ रोटी बिल्कुल पसंद नहीं थी। अभी खा लो ईशान, नूरा ने बोला। पर ईशान रेडी ही नहीं हुआ खाने को, तो ऋषि ने उसे मुस्कुराते हुए गोद में उठा लिया। क्या खाना है आपको बताओ, हम मंगवा देते हैं, ऋषि ने उसके गालों को चूमते हुए पूछा। अमन उसे इतने सालों में आज मुस्कुराते हुए देख रहा था। चावल, ईशान ने कहा। जाइए बना दीजिए, ऋषि ने कहा तो नूरा चली गई। ऋषि ईशान से बातें करने लगा। शाम का वक्त, दार्जिलिंग। ऋषि अमन दोनों ही कुछ वक्त के लिए बाहर चले गए थे। शाम ढल रही थी। वो दोनों वापस आकर एक बार फिर डॉक्टर कश्यप के घर के आगे खड़े थे। ऋषि के दिल में अजीब सी घबराहट थी, बेचैनी थी। वो बहुत धीरे कदमों से चल के अंदर गया। नूरा रसोई में थी। उसने देखा तो वो बाहर आई। जी साहब, मैडम आ गई हैं, रुकिए हम बुलाते हैं उन्हें। नूरा ये बोल के जाने लगी तो ऋषि ने बोला, आप रहने दें, मैं खुद मिल लेता हूँ। कहाँ है वो? ऋषि ने पूछा। अमन उसके पीछे खड़े उसकी बेचैनी समझ रहा था। जी वो पीछे के गार्डन में है, ईशान बाबा के साथ चले जाएं आप, नूरा ने बोला। ऋषि सामने के दरवाजे की तरफ बढ़ गया। उसने धीरे से दरवाजे को अपनी तरफ खींचा। वो बाहर आया और खड़े होकर देखने लगा। सामने एक औरत थी, खुले बाल, पीली साड़ी कॉटन की, साइड में शॉल लिए और माथे पे रेड कलर की बिंदी, चेहरे पर वही मासूमियत। वो और कोई नहीं वसुंधरा थी। ईशान को देख के एक वक्त के लिए वो रो दिया। वो वापस अंदर आया और नूरा से पूछा, इनके पति कहाँ हैं? आज तक मैडम ने कभी नहीं बताया उनके बारे में किसी को, वो उनके बारे में बात भी नहीं करती हैं, नूरा ने बोला। ऋषि ये सुन के गुस्से से बाहर निकला। अमन उसके पीछे भागा। ऋषि आके ड्राइवर से चाबी लेकर गाड़ी में बैठ गया। अमन भी उसकी बगल की सीट पर बैठ गया। बात क्या है ऋषि, क्या हुआ? अमन ने पूछा। पर ऋषि गुस्से और आंसुओं में गाड़ी चलाए जा रहा था। वो काफ़ी दूर आ गए थे। ऋषि ने ब्रेक लगाया और बाहर आ गया गाड़ी से, लग के वहीं बैठ गया। अमन उसके पास गया। क्या बात है ऋषि, बोल तो सही। अमन घबरा गया उसे ऐसे देख के। वो वसुंधरा है और वो मेरा बच्चा है, मेरा अमन। ऋषि ने जब ये बोला तो अमन उसे शॉक्ड होकर देख रहा था। पर ये सब कब? अमन भी हैरान था। ऋषि उसे बताने लगा जब वो वसुंधरा से एक रात मिलने गया था और उस वक्त वो दोनों पास आए थे।
तो अब? अमन बोला। मुझे मेरा बच्चा चाहिए बस, मुझे नहीं पता कैसे, ऋषि ने गुस्से में बोला। पर वसुंधरा उसकी तो सोच, अमन ने बोला। उसने सोचा मुझसे मेरे बेटे को इतने साल तक दूर रखा उसने, मैं आज भी उसका इंतज़ार कर रहा हूँ और वो मेरे बच्चे के साथ अपनी ज़िंदगी को खुश होकर जी रही है। ऋषि ने उठते हुए बोला। क्या करेगा तू? अमन ने पूछा। उन्हें हरिद्वार आना होगा, जैसा कह रहा हूँ वैसा करो बस, वो खुद परसों हरिद्वार में होगी, ऋषि ने बोला और दोनों वापस गेस्ट हाउस आ गए। ऋषि ने अमन को प्लान बताया और रातों रात हरिद्वार से कुछ स्टूडेंट्स को बुलाया। ऋषि की आंखों में नींद नहीं थी, वह सुबह के इंतज़ार कर रहा था। उसकी आंखों के सामने बस अपने बच्चे का चेहरा था। किसी तरह बस वो रात गुजार रहा था। सुबह के दस बजे ऋषि का गेस्ट हाउस, वो सारे स्टूडेंट्स वहाँ मौजूद थे। सब रेडी होकर आए तो ऋषि ने सबको सब कुछ बस समझाया। सारे स्टूडेंट्स कुछ वक्त में वसुंधरा के घर के सामने थे। वो लोग अंदर गए तो वसुंधरा आज घर पर थी। जी बोलिए, वसुंधरा ने उन लड़के लड़कियों को देख के कहा। मैम हम सब मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, आपकी हेल्प चाहिए इसलिए आए हैं। अगर आपके पास कुछ वक्त हो तो क्या हम बात कर सकते हैं? एक लड़के ने बोला। जी बिल्कुल, बैठिए आप सब लोग, वसुंधरा ने बहुत सहजता से कहा। सब आकर बैठ गए। नूरा चाय नाश्ता ले आओ, वसुंधरा ने बोला। जी बोलिए, क्या हेल्प चाहिए? वसुंधरा ने पूछा। मैम दो महीने बाद हमारे एग्ज़ाम है और हमारी पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं हुई है। हम सब जिस मेडिकल कॉलेज में पढ़ते हैं वहाँ पर कई महीने से कोई अच्छा प्रोफेसर नहीं आया जो हमें चाइल्ड ट्रीटमेंट के बारे में अच्छे से पढ़ा सके। हमारे डॉक्टर्स आए थे बात करने पर आपने मना कर दिया। प्लीज़ मैम बस दो महीने के लिए आ जाएं तो हम सबका फ्यूचर बच जाएगा, एक लड़के ने बोला। मैं आप सबकी प्रॉब्लम समझ रही हूँ पर मेरा एक बेटा है, मैं उसे एक दिन से ज़्यादा खुद से दूर नहीं रख सकती, इसलिए मैंने मना किया था, वसुंधरा ने बोला। मैम प्लीज़, बहुत मुश्किल से यहाँ तक पहुँचे हैं हम, एक लड़की ने बोला। मम्मा जाएंगी, डोंट वरी, ईशान ने बोला। तो सब उसकी तरफ देखने लगे। मैं नहीं जा सकती ईशान। पर मम्मा आप दो महीने फ्री हो और मैं भी, मेरे सारे एग्ज़ाम आज फिनिश्ड हो गए हैं तो हम चल सकते हैं, ईशान ने बोला। आप जाना चाहते हैं वहाँ? वसुंधरा ने उसे गोद में बैठाते हुए कहा। जी मुझे भी जाना है, ईशान ने बोला। ठीक है, फिर जब आपका मन है तो हम चलेंगे, वसुंधरा ने बोला तो सब खुश हो गए। पर मैं अपनी शर्तों पर काम करती हूँ और इसके लिए मुझे आपके ऑनर से मिलना होगा, वसुंधरा ने बोला। जी मैम आप वहाँ आ जाएं, स्टूडेंट ने बोला। वो सब कुछ देर बात कर वहाँ से चले गए। ऋषि खुश था, वो उसी रात हरिद्वार के लिए निकल गया सबके साथ। दो दिन के अंदर वसुंधरा हरिद्वार आने वाली थी। ऋषि के लिए ये दो दिन दो जन्म लग रहा था। उसको समझ नहीं आया कि वो क्या करे। आखिर वो दिन भी आया जब एक बार फिर वसुंधरा ऋषि के सामने खड़ी होने वाली थी। वसुंधरा गाड़ी से उतरती है, ईशान को नूरा के साथ गाड़ी में छोड़ के वो आगे बढ़ती है। सारे स्टूडेंट उसे देख रहे थे। वो बच्चे जो मिलने आए थे वो सब उसे वहीं रिसेप्शन पर मिल गए।
सारे डॉक्टर खड़े थे उसके स्वागत के लिए। डॉक्टर मिश्रा आगे आए और उसे कॉन्फ्रेंस रूम में ले गए। मैम बैठो, मैं सर को बुला लाता हूँ, मिश्रा जी ने बोला। वसुंधरा वहीं बैठी इंतजार कर रही थी। वो उठी और एक पेंटिंग को देखने लगी। ऋषि अंदर आया और खड़ा हो गया उसके पीछे। Good morning miss Kashyap. Rishi की आवाज़ सुन के वसुंधरा जैसे जम गई। उसने धीरे से अपना चेहरा उसकी तरफ मोड़ा और हैरान आंखों से उसकी तरफ देखने लगी। ऋषि उसे देख रहा था। बस सात कदमों का फासला था दोनों के बीच में। वसुंधरा खड़ी ऋषि को देख रही थी। इतने सालों बाद ऋषि उसको देख रहा था। उसकी नज़रों में सब था, मोहब्बत, दर्द, गुस्सा, सब, पर बोल कुछ नहीं रहा था। वसुंधरा पत्थर बनी खड़ी थी। उसका ध्यान तब टूटा जब ऋषि उसके पास आके उसके बगल की चेयर को खींच के उसको बैठने को कहता है। वो आंखों को नीचे किए बैठ गई। उसके दिल में गुस्सा था, पर उसने उसे उस वक्त नहीं दिखाया। ये हमारे कॉलेज का ज्वाइनिंग पेपर है और उसके नीचे बॉन्ड है दो महीने का, आप पढ़ के साइन कर सकती हैं, ऋषि ने उसके पीछे खड़े हुए बोला। मुझे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, पर सॉरी, मैं सिर्फ अपने शर्तों पर काम करती हूँ और अगर आप मानने को रेडी हैं तो ही मैं काम करने को तैयार हूँ, वरना मैं जा रही हूँ। वसुंधरा ने पेपर को देखते हुए बोला। मुझे हर शर्त मंजूर है, आपकी जो भी शर्त हो मिश्रा जी से बता दें, सब पूरी होंगी, ऋषि ने दीवार से लग के बोला। वसुंधरा को देर हो गया था तो ईशान ने उसे फ़ोन कर दिया। वसुंधरा ने फ़ोन देखा तो ईशान का फ़ोन था। ठीक है तो मैं चलती हूँ, वसुंधरा इतना बोल के उठ के जाने लगती है, पर ऋषि उसको पीछे से पकड़ के उसके दोनों हाथों को उससे लिपटा के खड़ा हो जाता है, उसके चेहरे से खुद के चेहरे को छू के। बसु, बहुत प्यार करते हैं हम आपसे, आज भी सिर्फ आपका इंतज़ार था हमें, पर जब मैंने ईशान को देखा तो गुस्सा आया आप पर, बहुत गुस्सा आया। मैं अब सिर्फ एक चीज़ चाहता हूँ कि आप मुझे मेरा बच्चा दे दें। आपको जहाँ जाना है जाएं, आप फ्री हैं। ऋषि के इतना बोलने पर वसुंधरा उसकी तरफ मुड़ी। ऋषि देखता है उसकी आंखों से आंसू बह रहे हैं। आप ईशान को छीन चुके हैं मुझसे, इस पे सिर्फ मेरा हक है, मैं ईशान को आपको नहीं दे सकती। वो आपका बच्चा नहीं है, उसकी सिर्फ माँ है, बाप नहीं है उसका, और मेरे बच्चे से दूर रहें आप। वसुंधरा ये बोल के जाने लगी तो ऋषि ने गुस्से में उसका हाथ पकड़ के उसे अपने पास लेकर आया और मोड़ के उसके हाथ को कमर से लगा दिया। आप उसकी माँ हैं तो मैं उसका बाप हूँ, बाप हूँ मैं उसका, जिसे आपने इतने सालों से दूर रखा है मुझसे, जिसकी एक भी खबर आपने मुझ तक पहुँचने नहीं दी, जिसके लिए मैं आपको माफ़ नहीं करूँगा, कभी नहीं माफ़ करने वाला आपको। बसु, कैसे एक माँ होकर आपने एक बच्चे को उसके ही बाप से दूर रखा, कैसे? ऋषि गुस्से में बोला।
कैसे बाप? कौन सा बाप? आपने मुझसे शादी की ही नहीं है। आप बस एक रात मेरे पास आए थे और उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। और रही बात मेरे बच्चे को आपसे दूर रखने की, तो मैं एक खूनी दरिंदे को अपनी औलाद नहीं दे सकती बलि चढ़ाने को, अपने गुस्से और शांति के लिए। मैं आप तक उसे पहुंचने भी नहीं दूंगी ऋषि मल्होत्रा। वसुंधरा के आंखों में भी गुस्सा था। मैं उसे लेकर रहूँगा, ऋषि ने उसे खुद से दूर करते हुए बोला। आप चाहे अब तक जितनी भी लड़ाई जीते हो मिस्टर मल्होत्रा, पर इस बार मत भूलना कि आप एक माँ के सामने खड़े हैं जिसके सामने भगवान भी हार जाता है, वसुंधरा ने उसकी आंखों में देख के कहा। और तुम भी मत भूलना कि तुम एक बाप के सामने खड़ी हो जो कितनी भी मुसीबत आए पर अपने बच्चों को तक वो मुसीबत नहीं आने देता है, जिसके सामने बड़े से बड़ा योद्धा भी हार जाता है, ऋषि ने कहा। वसुंधरा वहाँ से अपना बैग लेकर चली गई। ऋषि भी बाहर आया और अपनी केबिन की तरफ चला गया। वसुंधरा आई गाड़ी में बैठी और होटल में चली गई। सोते हुए ईशान को लेकर वो अपने रूम में चली आई। ईशान को बिस्तर पर लेटा के वो उसके बगल में लेट के उसे देखने लगी। उसे वो रात याद आई जब ऋषि उसके घर आया था। फ्लैशबैक। ऋषि अपना सर वसुंधरा की गोद में रख के लेटा था। ऋषि, आपको जाना नहीं है क्या? वसुंधरा ने उसके बालों को सहला के बोला, पर ऋषि ने सुन के अनसुना कर दिया और मुड़ के अपने दोनों हाथों से उसके कमर को कस के पकड़ के लेट गया। उठिए जाइए ऋषि, भाभी और ईशान अकेले हैं घर में, वसुंधरा ने उसे उठाते हुए कहा। अमन है वहाँ पर, ऋषि ने उसकी गोद में वापस सर रखते हुए कहा। फिर भी चलिए जाइए आप, मौसम भी खराब हो रहा है, वसुंधरा ने उसका हाथ पकड़ के उठाते हुए कहा। वसुंधरा ऋषि का हाथ पकड़ उसे गेट तक लाई। बसु आज रुकने दो ना यहाँ प्लीज़, ऋषि उसके गले लगते हुए बोला। जी नहीं, चलिए अब बाहर निकलिए, वसुंधरा ने दरवाज़ा खोल के उसको बाहर करते हुए कहा। बसु एक बार फिर सोच लो, ऋषि ने बोला उसे देख के। जी मैं सोच ली, वसुंधरा ने कहा। कहीं पछताना ना पड़े आपको, ऋषि ने बोला। नहीं पछताना होगा, वसुंधरा ने मुस्कुरा के कहा। ऋषि उसे देखते हुए अपने कदमों को पीछे करने लगा। तभी बादल गरज के बरसने लगे। ऋषि मुस्कुरा दिया वसुंधरा को देख के। ऋषि अंदर आए, भीग रहे हैं आप, बीमार हो जाएंगे, ठंड लग जाएगी, वसुंधरा ने दरवाजे से हल्के से बाहर आते हुए कहा। नहीं, आप मुझे घर से बाहर निकाल चुकी हैं तो मैं नहीं आ रहा, मैं तो ऐसे भीगने वाला हूँ। अगर तुम चाहती हो कि मैं अंदर आऊँ तो खुद बाहर आके मेरा हाथ पकड़ के अंदर ले आओ, वैसे जैसे निकाला था बाहर, ऋषि ने बारिश में भीगते हुए मुस्कुरा के कहा। वसुंधरा बाहर आई और अपने साड़ी का पल्लू अपने हाथ से अपने सर को ढकते हुए दूसरे हाथ से ऋषि का हाथ पकड़ उसे ले जाने लगी, पर ऋषि उसका हाथ पकड़ उसे अपनी तरफ खींच लिया।
ऋषि बीमार हो जाएंगे, प्लीज़ चलिए। वसुंधरा पूरी तरह भीग गई थी। ऋषि बहुत प्यार से उसके चेहरे को देख रहा था। वसुंधरा बारिश से कांपने लगी थी। मुझे नहीं पता था बरसात कभी इतनी भी खूबसूरत होती है। ऋषि वसुंधरा के पास आके उसके गालों को अपने गालों से छू के बोलता है। ऋषि ने धीरे से अपना भीगा हाथ वसुंधरा की भीगी कमर पर रखा। वसुंधरा उसके छूने से सिहर उठी और कस के ऋषि के गले लग गई। ऋषि ने वसुंधरा को अपनी बाहों में भर लिया। ऋषि ने वसुंधरा के कंधे पर अपने होठों को रख दिया, जिससे वसुंधरा ने ऋषि को और कस के पकड़ लिया। वसुंधरा झटके से ऋषि से दूर हुई और जाने लगी। ऋषि ने उसका हाथ पकड़ लिया। मत जाओ प्लीज़, ऋषि ने उसे देखते हुए कहा। मुझसे दूर मत जाओ वसु, ऋषि उसके पास आते हुए बोला। उसने वसुंधरा का चेहरा अपनी तरफ किया। वसुंधरा सर झुकाए घबराए हुए खड़ी थी। उसके होंठ कांप रहे थे। ऋषि ने ना जाने क्या सोचा। उसने वसुंधरा के चेहरे को अपने दोनों हथेलियों में भर के उसके कांपते होठों को अपने होठों से शांत कर दिया। वसुंधरा आंखों को बंद किए खड़ी थी। ऋषि उससे दूर हुआ और उसे बाहों में उठा के अंदर ले आया। उसे कमरे में ले आया ऋषि। वसुंधरा उसकी बाहों में उसके सीने में मुंह छिपाए उसे पकड़ी हुई थी। ऋषि ने उसे बिस्तर पर बैठा दिया। वसुंधरा ऋषि के सीने में मुंह छिपाए बैठी थी। उसकी धड़कनें तेज थी बहुत, जिसे ऋषि भी महसूस कर रहा था। वो वसुंधरा को अपनी बाहों में लेकर लेट गया। वसु, मैं खुद को रोक नहीं पा रहा हूँ, मुझे जाना होगा। ऋषि ने ये बोला तो वसुंधरा ने उसे कस के पकड़ लिया, जैसे आज वसुंधरा ऋषि पर खुद से ज़्यादा भरोसा कर रही थी। मोहब्बत में आज वो समर्पण कर रही थी। ऋषि ने उसे बाहों में लिया, उसके हाथों को अपने हाथों में लेते हुए उसे सीने से लगा रखा था उसने। मत करो इतनी मोहब्बत, मुझे नहीं पता मैं कहाँ तक साथ दे पाऊँगा, ऋषि ने धीरे से कहा। वसुंधरा ने धीरे से अपना चेहरा ऊपर किया और धीमी रोशनी में ऋषि के चेहरे के पास आई। उसके चेहरे को पकड़ के बरसात के पानी से भीगे अपने होठों को उसके होठों पर रख दिया। ऋषि की आंखों में आंसू था और वसुंधरा के प्रेम में समर्पण था। आज ऋषि वसुंधरा के रूप में अपनी ज़िंदगी के सुकून को पा गया था। उसने वसुंधरा को अपनी बाहों में भर लिया। वो बरसात ऋषि को वसुंधरा को पास ले आई थी। प्रेजेंट डे वसुंधरा ईशान को बाहों में लिए इन्हीं सब ख्यालों में थी। मम्मा भूख लगी है, ईशान ने उठते हुए कहा। वसुंधरा के गले में अपनी बाहें डाले। क्या खाओगे बताओ, वसुंधरा ने उसे अपनी बाहों में लिए कहा। गोलगप्पे, ईशान ने मुस्कुरा के कहा। चलो पहले आप मुंह धो लो और चेंज कर लो, फिर चलते हैं बाहर। मैं नूरा को बुला लेती हूँ, वसुंधरा ने ईशान को उठा के नीचे उतारते हुए बोला। ईशान वॉशरूम में गया और मुंह धुल के आया। वसुंधरा ने नूरा को फ़ोन करके बुला लिया था। वसुंधरा ने ईशान को रेडी किया और उसे लेकर बाहर आई तो नूरा भी आ गई थी। वसुंधरा ने गाड़ी बुलाई और ईशान नूरा के साथ उसमें बैठ गई।
कुछ देर में वो सब हरिद्वार के बाजार में थे। वसुंधरा ने ईशान को गोद में लिया और नूरा के साथ बाजार में चली आई। ईशान को एक गोलगप्पे के स्टॉल पर ले आई थी वो। नूरा को ईशान के साथ बेंच पर बैठा के वो स्टॉल वाले को गोलगप्पे बोल के उनके पास चली गई। लड़का कुछ देर में गोलगप्पे प्लेट और एक कटोरी में पानी रख के चला गया। वसुंधरा ईशान को अपने हाथों से खिला रही थी। गोलगप्पे खाकर वो सब वहाँ से निकले। ईशान मार्केट के अंदर जो खिलौने देखता उसे लेने को बोलता। वसुंधरा ने उसे दो तीन चीज़ दिया खरीद के, पर वसुंधरा को ये नहीं पता था कि कोई है जो उसे देख रहा था। वसुंधरा वापस होटल आ गई। उसने ईशान को चेंज कराया और उसे सुला दिया बिस्तर पर। नूरा भी अपने रूम में चली गई थी। वसुंधरा की आंखों में नींद नहीं थी। उसने कमरे की खिड़की खोली और आसमान पर चमकते चांद को देखने लगी। उसे पता था कि ऋषि बहुत गुस्से में और उसके गुस्से को अगर दूर करना है तो शांत रहो, वो जो करे उसे करने दो। वो उन सब बातों में ही उलझी हुई आई और ईशान को पकड़ के लेट गई। सुबह का वक्त कॉलेज। वसुंधरा ईशान को नूरा के पास छोड़ के आई थी। वो कॉलेज आई और सीधा कमरे में चली गई। जब वो अंदर आई तो देखा कि करीब अस्सी या नब्बे के करीब बच्चे थे उसमें, और वो रूम कम हॉल ज़्यादा था। उसके आने पर सारे स्टूडेंट खड़े हो गए। वसुंधरा ने टेबल पर बैग रखा और बच्चों को बैठने कह के खड़ी हो गई। मेरा नाम डॉक्टर वसुंधरा कश्यप है, आप सबकी न्यू टीचर, और अगर कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं मुझसे। वसुंधरा ने बहुत प्यार से कहा तो एक लड़की ने हाथ खड़ा कर दिया। जी बोलिए, वसुंधरा ने कहा। मैम मेरा नाम नीता है। मेरा सवाल ये है कि आपको सब हार्ट सर्जन कहते हैं, जबकि आपने उसकी पढ़ाई ही नहीं की है, तो क्यों आपको सब ये बुलाते हैं? नीता ये बोल के चुप हो गई। बैठ जाइए नीता, सवाल बहुत अच्छा है और बहुत पुराना है। एक्चुअली बात यह है कि मैं जब एमबीबीएस कर रही थी उस वक्त मैं दिल्ली के सबसे फेमस डॉक्टर, और सिर्फ दिल्ली के नहीं बल्कि वो वर्ल्ड के फेमस हार्ट सर्जन थे और चाइल्ड स्पेशलिस्ट भी। उनके हाथों में जैसे जादू था, सब ऐसा बोलते हैं। मिस्टर दास के यहाँ ही उनके हॉस्पिटल में सीखने जाती थी मैं, पर उन्होंने मुझे सिखाने के लिए एक शर्त रखा। वो मुझे एक पेशेंट के पास ले गए। वो बहुत गुस्सा करता था, जिससे कई बार उसके हार्ट पर बहुत असर हो चुका था। डॉक्टर साहब ने उसे बहुत समझाया कि ऐसा रहा तो आपको मैं नहीं बचा पाऊँगा, पर वो माना नहीं, क्योंकि वो सर्जन थे, भगवान नहीं। उन्होंने शर्त रखी, अगर तुम इसे समझा सको, ठीक कर सको तो मैं तुम्हें सिखाऊंगा। फिर क्या था, लग गए काम पर। कहते हैं अगर मेहनत मन से की जाए तो रेगिस्तान में भी फूल उगा सकते हैं, तो वही हुआ। वो ठीक हुए और खुश रहने लगे, गुस्सा करना बंद। डॉक्टर दास मुझसे बहुत खुश थे। उन्होंने कहा, you are the real heart surgeon. मैंने उनसे कहा, बट सर मैं हार्ट सर्जन की पढ़ाई नहीं कर रही हूँ, मैं तो बस तो उन्होंने बीच में ही बात काटते हुए बोला मुझसे कि वसुंधरा, सर्जन का मतलब होता है जो सर्जरी करे। ज़रूरी नहीं कि वो सर्जरी करे, वो बिना किसी सर्जरी इक्विपमेंट से, बिना दवा के भी अगर कोई किसी को ठीक कर सके तो उसे ही सबसे अच्छा डॉक्टर कहा जाता है। मैं इलाज इक्विपमेंट और दवाओं से करता हूँ, पर तुम तो मुस्कुरा के बातों से, अपने शब्दों से ही उसके दुखों की सर्जरी कर देती हो। फिर क्या था, मुझे काम भी मिला और ये उपाधि भी। वो जब भी दिल के मरीजों को देखते तो मेरे पास भेज देते, क्योंकि उन्हें लगता था अगर दवाओं से ज़्यादा असर शब्दों और बातों में है तो क्यों ना उस, उसका प्रयोग किया जाए। बस ये समझ लें, जैसे आपके फिल्म स्टार को बादशाह, शहंशाह कह के बुलाते हैं, हमें भी लोग ये कह के बुलाते हैं। पर मैं कोई हार्ट सर्जन नहीं हूँ, मैं कभी खुद को कोई हार्ट सर्जन नहीं मानती, बस एक डॉक्टर सिंपल सी, बस और कुछ नहीं। वसुंधरा ने बहुत प्यार से मुस्कुरा के बोला। तो मतलब आप बस एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं? एक लड़के ने पूछा। जी बिल्कुल, और फेमस सिर्फ मैं डॉक्टर दास की वजह से हुई, वसुंधरा ने कहा। हमें भी आपसे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मैम, नीता ने बोला। मुझे अच्छा लगेगा अगर मैं आप सबको कुछ सिखा सकूं, वसुंधरा ने कहा। वो बच्चों को पढ़ाने लगी, तभी उसके पास एक पियोन आया। मैम, वो आपका बेटा आया है, पियोन ने कहा। तो वसुंधरा घबरा के बच्चों को आने का बोल के बाहर गई। देखा तो नूरा सामान के साथ खड़ी थी। नूरा, ये सब क्या है? वसुंधरा ने बोला। दीदी, वो हमें यहाँ सामान लेकर बुलाया गया, बोला यहाँ के प्रोफेसर क्वार्टर में ही रहना है। नूरा ने दोनों बैग एक पियोन को देते हुए कहा। ठीक है, आप सब चलें, वसुंधरा ने कहा। वो जानती थी ये सब ऋषि कर रहा है। वो सीधा अपने क्लास में वापस आ गई। दूसरी तरफ ऋषि उसके आने का इंतज़ार कर रहा था, पर वो नहीं आई। उसने पियोन को बोल के वसुंधरा को बुलाने को बोला। पियोन आया और बोल के चला गया। वसुंधरा ने तीन घंटे की क्लास कंप्लीट की और बैग लेकर ऋषि की केबिन की तरफ बढ़ गई। वो जानती थी ऋषि गुस्से में होगा क्योंकि वो तीन घंटे बाद जा रही थी। वो नॉक करके अंदर गई और खड़ी हो गई। आपने बुलाया था? वसुंधरा ने खड़े हुए कहा। मैंने तीन घंटे पहले आपको बुलाया था, आप अभी आ रही हैं? ऋषि ने उसकी तरफ देख के गुस्से में कहा। मैं पढ़ा रही थी और जब मैं पढ़ाती हूँ तब मैं अपनी क्लास को बीच में छोड़ के नहीं आती, जब तक बहुत बड़ी बात नहीं हो, वसुंधरा ने शांत भाव से कहा।
सही।
आपको यहाँ के क्वार्टर में शिफ्ट कर दिया गया है, आप हमारे बेटे के साथ यहाँ ही रहेंगी, ऋषि ने उसकी तरफ देख के बोला। हमारा नहीं, सिर्फ मेरा, वो मेरा बेटा है और शुक्रिया, वसुंधरा ने कहा और बैग उठा के जाने लगी। तुम कितना भी बोल लो कि वो मेरा बेटा नहीं है, पर इससे सच झूठ नहीं हो जाता बसु, ऋषि ने चेयर से उठते हुए कहा।
सही कहा आपने, और सच ये है कि आप ईशान को खो चुके हैं और ये सिर्फ मेरा ईशान है, सिर्फ मेरा। वसुंधरा ने उसकी तरफ देख के कहा। कब तक ईशान को मेरे पास आने से रोक सकती हो बसु? बेटा है वो मेरा। ऋषि ने उसके पास आके उसके बालों को कानों के पीछे करते हुए कहा। मैं ईशान को रोकूंगी नहीं, वो आपके पास आ सकता है और आप उसके पास, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस इतना याद रखना, अगर आपकी वजह से उसे कुछ भी हुआ या उसे एक खरोच भी आई तो मैं आपको छोड़ूंगी नहीं। वसुंधरा ने कहा। आप मेरे साथ कब थी जो आप छोड़ने की बात कर रही हैं? बसु, ऋषि के सवाल से वसुंधरा खामोश थी और वो बाहर चली आई। वसुंधरा अपने क्वार्टर के पास आई तो देखा ईशान फुटबॉल से खेल रहा था। मम्मा किक, ईशान ने बोला तो वसुंधरा ने बॉल को धीरे से किक किया ईशान के पास। उसने बैग वहीं रख दिया और पल्लू को कमर से टाक के उसके साथ खेलने लगी। ऋषि खड़ा दूर से देख रहा था। सुबह का वक्त, क्लास वसुंधरा क्लास में पढ़ा रही है और बच्चे बहुत ध्यान से उसे सुन रहे थे। दूसरी तरफ ईशान नूरा के साथ क्रिकेट खेल रहा था कॉलेज के ग्राउंड में। कुछ लड़के भी आ गए थे जिनकी क्लास नहीं थी, वो भी खेलने लगे। जैसे ही एक लड़के ने बॉलिंग कराई तो ईशान ने जोर का हिट किया और बॉल सीधा जाकर ऋषि के कार के शीशे पर लगी। अरे ये तो ऋषि सर की कार है, एक लड़के ने बोला। तो शीशा था टूट गया, यहाँ कौन गाड़ी खड़ा करता है वैसे भी, ईशान ने बोला। तब तक ऋषि का ड्राइवर आ गया। किसने तोड़ा ये कांच, उसने गुस्से में बोला। सॉरी अंकल जी, वो गलती से भैया से टूट गया, मैं माफ़ी मांगता हूँ। ईशान ने जैसे ही ये बोला तो सारे लड़के उसे आंख फाड़े देख रहे थे। अरे शर्म करो, इतने बड़े हो गए हो, अकल नाम की चीज़ नहीं है, ऐसे कौन खेलता है? अरे खुद तो निकलोगे, साथ में हमारी नौकरी भी ले डूबोगे, ड्राइवर ने बोला और चला गया। लड़के ईशान को घूर के देख रहे थे। ऐसे मत देखो, मैं छोटा हूँ ना, इसलिए वो भरोसा नहीं करते कि मैंने इतना अच्छा शॉट मारा, इसलिए मैंने आपका नाम लिया, आओ खेलें, ईशान ने बैट को लेते हुए कहा। इस बार फिर बॉलिंग कराया गया और इस बार जब शॉट लगा तो सीधा मिश्रा जी के घर की खिड़की का कांच तोड़ते हुए उनके डाइनिंग टेबल पर रखे बर्तन को तोड़ते हुए रुकी बॉल। इस बार ईशान बैट फेंक के नूरा का हाथ पकड़ के भाग गया। बाकी लड़के भी घबरा के भाग गए। मिश्रा जी की बीवी ने देख लिया था ईशान को, वो सीधा निकल के ऋषि के केबिन में गई। अरे मिसेज मिश्रा आप यहाँ, क्या हुआ, कोई बात है क्या? ऋषि ने हैरान होकर के बोला। अमन भी बैठा था वहाँ पर। हाँ बहुत बड़ा काम है, ये जो मिस कश्यप का बेटा है इसने सबको परेशान कर रखा है। मेरे क्वार्टर की खिड़की का कांच के साथ साथ उसने टेबल पर रखे सारे बर-, कांच के बर्तन भी तोड़ डाले जो आज ही मैंने निकाला था, और साथ में आपकी गाड़ी का कांच भी फोड़ दिया है उसने, मिश्रा जी की बीवी ने गुस्से में बोला। मिसेज मिश्रा थोड़ा चिड़चिड़े स्वभाव की थी, उन्हें गुस्सा बहुत जल्दी आता था। लो पिताजी, शुरू हो गई आपके बेटे की शिकायत आना, निपटाओ अब, अमन ने धीरे से हंसते हुए कहा। अच्छा आप शांत बैठें, मैं अभी डॉक्टर कश्यप को बुलाता हूँ, ऋषि ने बोला तो मिसेज मिश्रा आके बैठ गई गुस्से में।
ऋषि ने पियोन को बुला के वसुंधरा को बुलाया और बोला, बहुत ज़रूरी है। पियोन गया और वसुंधरा को बुला लाया। वसुंधरा ने नॉक किया तो ऋषि ने अंदर आने का कहा। वसुंधरा आई और खड़ी हो गई। बैठिए वसुंधरा। ऋषि ने कहा, जी क्या बात है, आपने ऐसे बुलाया? वसुंधरा ने कहा, अरे वसुंधरा जी, आपके बेटे ने मेरे घर के कांच तोड़ दिया, डाइनिंग टेबल पर रखे कांच के बर्तन तोड़ दिए और इनकी गाड़ी की कांच भी। और आज सुबह जब मैं बाहर नाश्ते की प्लेट लेकर खा रही थी तो उसने फुटबॉल मारी जो मेरी प्लेट से आके लगी और सारा नाश्ता गिर गया मेरे ऊपर। और सॉरी बोलने की बजाय वो हंसते हुए उस लड़की के साथ भाग गया। मिसेज मिश्रा ने बोल के ख़त्म किया तो वसुंधरा ने कहा, रुकिए मैं उसे बुलाती हूँ, आप शांत हो जाएं। ऋषि मुस्कुरा रहा था। आज एक पिता की तरह ना सही पर उसे अपने बेटे की शिकायत सुनने को मिल रही थी। कुछ देर में ईशान नूरा के साथ आया। ऋषि ईशान को देखकर भावुक हो गया। ईशान मिसेज मिश्रा को देख के समझ गया था कि वो उसकी शिकायत करने आई हैं। ईशान इधर आओ, वसुंधरा ने कहा तो ईशान उसके पास गया और खड़ा हो गया। आंटी जी क्या कह रही हैं, आपने उनके क्वार्टर का कांच और बर्तन तोड़ डाले और सर की कार का कांच भी, ये सब सही है क्या? आपने किया ऐसे? वसुंधरा ने उसे देख के पूछा। नहीं मम्मी, मोटी आंटी के बर्तन मैंने नहीं तोड़ा, वो तो बॉल ने तोड़ा, ईशान ने अपनी मीठी आवाज़ में बोला। अमन ने सुना ईशान ने मिसेज मिश्रा को मोटी कहा है तो वो जोर से हंस दिया। ऋषि भी मुस्कुरा दिया, उसे मज़ा आ रहा था। वसुंधरा हैरानी से मिसेज मिश्रा की तरफ देखने लगी। देखा इसको, हद है, ऐसा शैतान बच्चा, बाप रे, अरे कैसा साफ झूठ बोल रहा है, मिसेज मिश्रा ने और गुस्सा होते हुए कहा। मिसेज मिश्रा सॉरी, मैं समझा देती हूँ इसे, वसुंधरा ने कहा और ईशान को देख के बोली, ईशान गलत बात बेटा, चलो माफ़ी मांगो अभी इसी वक्त, वसुंधरा ने कहा तो ईशान ने कान पकड़ के बोला, सॉरी, आज के बाद नहीं होगा ऐसा। ईशान के ऐसा बोलने पर मिसेज मिश्रा शांत हो गई। ठीक है, कोई बात नहीं, मिसेज मिश्रा ने कहा। नूरा ईशान को ले जाओ, वसुंधरा ने कहा तो नूरा उसे लेकर बाहर ले जाने लगी तो ईशान दरवाजे पर रुका और पीछे मुड़ के देखा। Thank you मोटी आंटी जी, और इतना बोल के वो भाग गया। अमन जोर से मुंह पर हाथ रखे हंस दिया। देख रही हैं आप कैसा लड़का है आपका, पता नहीं ये ऐसा है तो इसका बाप कैसा होगा। बाप पर ही गया है लगता है, बाप भी इसी की तरह होगा, तभी आपने छोड़ दिया होगा, बदतमीज कहीं का। इतना बोलते ही वसुंधरा उन पर चिल्ला पड़ी, खबरदार जो एक लफ्ज भी दोबारा ईशान के फादर के बारे में आपने बोला तो। वो सबसे अच्छे पिता हैं, आप जानती क्या हैं उनके बारे में जो इस तरह बोल रही हैं। आपका नुकसान हुआ है मैं भर दूंगी, पर मेरे बेटे और उसके पिता के खिलाफ दोबारा मत बोलिएगा, वरना मेरा जो हाथ आज नहीं उठा वो अगली बार ज़रूर उठ जाएगा। वसुंधरा इतना बोल के गुस्से में बैग लेकर चली गई। ऋषि अमन दोनों ही वसुंधरा को देख रहे थे। मिसेज मिश्रा भी चली गई। इसे सुन के लगता है आज भी तुम उसके दिल में जिंदा हो ऋषि, वो आज भी अपने दिल से तुम्हें निकाल नहीं पाई है। मुझे लगता है तुम्हें सोचना चाहिए, अमन ने बोला और चला गया। ऋषि बैठा सोचने लगा। रात का वक्त, वसुंधरा का क्वार्टर।
वसुंधरा खाना बना के मेज पर रखती है, तभी उसके दरवाजे पर दस्तक होती है। नूरा जाके गेट खोलती है, सामने मुग्धा और रचना खड़े होते हैं। जी आप लोग? नूरा उनसे पूछती है। डॉक्टर वसुंधरा हैं? मुग्धा ने पूछा। जी आइए, नूरा ने कहा और अंदर ले आई दोनों को। वसुंधरा ने जब दोनों को देखा तो हैरान हो गई। अब देखती रहोगी वसु दीदी, गले नहीं लगाओगी हमें? रचना ने आंसू लिए आंखों में बोला। वसुंधरा ने अपनी बाहों को फैला दिया। रचना भाग के उसकी गले से लग गई। वसुंधरा भी उसे बच्चों की तरह अपनी बाहों में लिए रही। वसुंधरा जब उससे दूर हुई तो मुग्धा उसके गले लग गई। मुग्धा मुस्कुरा के उससे दूर हुई। अच्छा ये बताओ, मुग्धा का तो समझ आता है कि उन्होंने अमन जी से शादी किया होगा, पर तुमने किससे शादी कर ली? कौन है जो तुम्हें झेल रहा है मेरे बाद? वसुंधरा ने बोला तो मुग्धा हंस दी जोर की और रचना ने मुंह बना लिया। बता दूं भाभी जी को किससे शादी हुई है आपकी? मुग्धा ने कहा तो वसुंधरा उसकी तरफ हैरानी से देख रही थी। भाभी मतलब सौर से शादी हुई है रचना की। कैसे? और सौर ने शादी कैसे कर ली तुमसे? वसुंधरा की इस बात पर रचना उसे बुरा सा मुंह बना के देखने लगी। मम्मा, ईशान रचना और मुग्धा को अजीब से देख रहा था और रचना मुग्धा दोनों ईशान को देख के हैरान थे। वसुंधरा गई और ईशान को गोद में उठा के पास ले गई। वो दोनों खड़ी और अभी भी उसे देख रही थी। वसुदी ये कौन है जो आपको मम्मा कह रहा है? रचना ने बोला। ये मेरी मम्मा है, तो मैं इन्हें मम्मा नहीं कहूँगा तो क्या कहूँगा? ईशान ने कहा। ये मेरा बेटा है रचना, ईशान। वसुंधरा ने कहा तो दोनों उसकी तरफ देख रही थी। आपका बेटा? पर आपकी शादी कब और कैसे? मुग्धा ने बोला। वो सब बातें बताऊंगी, आओ पहले खाना खा लो। वसुंधरा ने ईशान को चेयर पर बैठाते हुए कहा। सबने साथ में बैठ के खाना खाया और वसुंधरा ईशान को सुला के नूरा को उसके पास छोड़ के रचना और मुग्धा के पास आ गई। तो अब बताओ, मुग्धा ने कहा। वसुंधरा ने दोनों को देखा और अब तक की सारी बातें बता दी। रचना और मुग्धा दोनों उसे शांत बैठे देख रही थी। वसुंधरा ने जब उनकी तरफ देखा तो दोनों को अपनी तरफ ऐसे देख के वो समझ गई कि उनके दिल में बहुत सवाल है। तो क्या आपने ईशान को कभी ऋषि के बारे में नहीं बताया? रचना ने पूछा। नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं है, वसुंधरा ने कहा। पर जो भी हो ईशान के पिता हैं दीदी, रचना ने बोला। नहीं है वो कुछ उसके, वसुंधरा ने बोला। आप कुछ भी बोले दी, पर इस बात को झुठला नहीं सकती हैं आप कि आज अगर दोबारा ईशान आपको मिला है तो वो सिर्फ ऋषि जी की वजह से। आप जो भी कहें पर ऋषि जी ईशान के पिता हैं, उनका भी है हक उस पर। रचना के इतना बोलने पे वसुंधरा ने बोला, कोई हक नहीं है उनका उस पर, वो सिर्फ मेरा बेटा है। सब कुछ छीन लिया उन्होंने मुझसे, अब मैं ईशान को नहीं दे सकती उन्हें। वसुंधरा के इतना कहने पर मुग्धा बोल उठी, बसु अगर आपने ईशान को खोया तो ऋषि ने भी तो अपनी माँ समान भाभी को खोया, ईशान को खोया। तुम तो चली गई उन्हें छोड़ के, पर वो आज भी वही है तुम्हारा इंतज़ार करते हुए वसु।
तुम्हारे पास ये ईशान था, पर उनके पास कुछ नहीं। अकेले थे वो, हम तक को अपनी ज़िंदगी से दूर रखा था। कुछ नहीं था उनके पास बसु, पता नहीं कितने ही रातें उन्होंने जाग के बिताई, खुद को काम के आग में झोंक दिया। वो बहुत बड़ा आदमी बना, बहुत भीड़ लग जाती है जहाँ पहुँचते हैं वो, पर उस भीड़ में भी आज वो अकेले हैं बसु। तुम्हें तो वापस ईशान मिला जीने के लिए, पर उन्हें क्या मिला बसु? कुछ नहीं। आज भी ऋषि अकेले हैं बसु। सोचो बसु, क्या जो तुमने किया और जो कर रही हो वो ठीक है क्या? मुग्धा ने बोला और रचना के साथ बाहर निकल आई। वसुंधरा वहीं बैठी आंखों में आंसू लिए सोच रही थी। वो आंसू पोंछ के उठ गई। देखा तो ईशान को नूरा कहानी सुना रही थी। उसके दिल में जाने क्या आया, उसने ईशान को गोद में उठा लिया और बैठ गई बिस्तर पर। नूरा को भी बैठने को कहा। नूरा, ईशान आपसे कुछ कहना चाहते हैं। मुझे नहीं पता बेटा कि आप मुझे इसके बाद क्या समझेंगे, पर अब ये बताना ज़रूरी है। ये बोल के वसुंधरा ईशान को सब कुछ बताती है अपनी बीती ज़िंदगी के बारे में। मतलब दीदी ऋषि जी ईशान के पिता हैं? नूरा ने कहा। जी नूरा। ईशान आप क्या अपनी मम्मी से नाराज़ हैं? वसुंधरा ने उसके चेहरे की तरफ देख के बोला, नहीं मम्मा, मैं आपसे कभी नाराज़ नहीं हो सकता। आप तो मेरी सबसे अच्छी मम्मा हो, पर क्या मैं पापा से मिल सकता हूँ अगर आपकी परमिशन हो तो? ईशान ने कहा तो वसुंधरा ने हाँ में सिर हिला दिया, उसे सीने से लगा लिया। ईशान को सुला के वो खिड़की के पास खड़ी हो गई। आज उसका दिल कुछ हल्का था। कुछ देर के बाद वो भी आके ईशान के पास लेट गई। सुबह का वक्त, वसुंधरा का क्वार्टर। वसुंधरा ईशान को जल्दी जल्दी नाश्ता करा रही है। ईशान खबरदार, आज अगर किसी को परेशान किया और मेरे पास शिकायत आई तो। वसुंधरा ने उसका मुंह साफ कराते हुए कहा, आप शाम को आइसक्रीम खिलाओगे तो नहीं करूँगा। ईशान ने बोला। ठीक है अभी मैं चलती हूँ, वसुंधरा ने कहा और बैग लेकर कॉलेज चली आई। ईशान नूरा के साथ खेलने लगा। ईशान ने जैसे शॉट मारा वैसे ही ऋषि की गाड़ी की कांच टूटा। ऋषि अमन अभी दोनों ही गाड़ी से उतरकर बस कुछ दूर दूर ही पहुंचे थे। शीशा टूटने की आवाज़ सुन के वो दोनों पीछे मुड़े तो देखा कि शीशा फिर टूट गया था। किसने किया ये? ऋषि ने पूछा। साहब पता नहीं ये बॉल कहाँ से आई है, ड्राइवर ने डरते हुए कहा। वो सर सॉरी, ईशान बाबा खेल रहे थे वो उनसे, नूरा ने कहा घबरा के। यहाँ बच्चे दूसरे के घर के कांच तोड़ते हैं, तेरा बेटा तो तेरे ही गाड़ी का कांच को देख लिया है, अमन ने बोला। ऋषि ने बॉल उठाया और चल दिया ईशान के पास। ईशान बैट लिए खड़ा था सर झुका के। आपने फिर मेरे गाड़ी का कांच तोड़ा? ऋषि ने उसे देखते हुए कहा। वो गलती से टूट गया, मैंने जानबूझ के नहीं किया है, सॉरी। बसु मम्मा से मत बोलना वरना वो आज मेरी आइसक्रीम कैंसिल कर देगी, प्लीज़।
ईशान ने उसकी तरफ देख के मासूमियत से कहा। हाँ, अगर मैं आपको आइसक्रीम खिलाऊं तो क्या आप मुझसे दोस्ती करोगे? ऋषि के बोलने पे ईशान मुस्कुरा दिया। हाँ क्यों नहीं, ईशान ने अपना हाथ बढ़ा के कहा। ऋषि ने उसका हाथ पकड़ के उसे सीने से लगा लिया। ईशान भी उससे कस के गले लग गया। आखिर इतने सालों बाद ऋषि अपने बेटे और ईशान अपने पिता के सीने से लग रहे थे। ऋषि ने ईशान को गोद में उठाया और दूसरी गाड़ी में उसे बैठा के ड्राइवर से चाबी लेकर चला गया। दूसरी तरफ वसुंधरा सब देख रही थी पर कुछ नहीं बोली। ऋषि ईशान को लेकर हरिद्वार के सबसे फेमस आइसक्रीम शॉप पर आया। तो कौन सी आइसक्रीम खाओगे? ऋषि ने उसे चेयर पर बैठाते हुए कहा। टूटी फ्रूटी और पिस्ता मेरा फेवरेट, ईशान ने मुस्कुरा के कहा। ये तो मेरा भी फेवरेट है, ऋषि ने कहा। उसने शॉप वाले को बुलाया और ऑर्डर कर दिया। ईशान बैठ के ऋषि को वसुंधरा, नूरा और अपने बारे में बताने लगा। शॉप वाला लाया और ऑर्डर रख दिया। ऋषि ईशान को खुद अपने हाथों से खिलाने लगा और ईशान बोले जा रहा था। ऋषि उसे लेकर मॉल में आया। दोनों ने मूवी देखी, पिज्ज़ा खाया, बर्गर खाया, पर ईशान को संभालना बहुत मुश्किल था। वो सोचने लगा वसुंधरा कैसे संभाल लेती है इस शरारती को। ईशान के साथ ऋषि ने बहुत सारी शॉपिंग की। आज ऋषि सब भूल गया था। आज वो बहुत खुश था। ईशान के साथ कब रात हो गई पता ही नहीं चला। दीदी, ईशान बाबा अभी तक नहीं आए, आप एक बार पूछ लें, कहीं वो साथ तो नहीं ले गए उन्हें अपने। नूरा ने बाहर चेयर पर बैठी वसुंधरा को बोला जो कुछ पढ़ रही थी। नूरा, अगर वो ले जाए तो क्या हो जाएगा? वसुंधरा ने मुस्कुरा के बोला। मैं नहीं रह पाऊंगी, नूरा ने कहा। तो आप भी चले जाना ईशान के साथ, वसुंधरा ने मुस्कुरा के बोला। इससे अच्छा हम ईशान को ही यहीं ले आते हैं, नूरा ने कहा। मम्मा, ईशान की आवाज़ सुन के वसुंधरा और नूरा ने सामने देखा तो ऋषि की गोद में ईशान था। मुस्कुराते हुए ईशान ऋषि की गोद से उतर के वसुंधरा के पास आया भाग के। वसुंधरा ने उसे अपनी बाहों में ले लिया। तो हीरो कहाँ थे आप? पूरे दिन हमें दिखे ही नहीं आज, वसुंधरा ने मुस्कुरा के पूछा। मैं घूमने गया था, हमने बहुत कुछ खरीदा और बहुत मस्ती की, ईशान ने खुश होते हुए कहा। हाँ, और मम्मा के लिए क्या लाए हो? वसुंधरा ने उसे बाहों में लिया और कहा। आपके लिए ये, ईशान ने उसके गालों पर किस करते हुए कहा। वसुंधरा मुस्कुरा दी और उसे गले से लगा लिया। चलो अब जाओ, चेंज करके आ जाओ, नूरा ले जाओ, वसुंधरा ने कहा तो नूरा ईशान को गोद में उठा के ले गई। वसुंधरा ने ऋषि की तरफ नहीं देखा और अपनी बुक्स उठाने लगी। आपकी आंखों में मुझे आज कोई डर, लड़ाई और घबराहट नहीं दिख रही है, पूछ सकता हूँ ऐसा क्यों? ऋषि ने पूछा। ईशान अपने पिता के साथ था तो डर और घबराहट कैसा? दो महीने हैं आपके पास ईशान को समझने के लिए, उसे संभालने के लिए, क्योंकि उसके बाद मैं आपको ईशान को दे के हमेशा के लिए चली जाऊंगी। इसलिए समझे उसे, कैसे उसे संभाल सकते हैं ये भी सीख लें। वैसे आज तो आप देख लिए होंगे कि वो कैसा है और उसे देख के लगता है वो खुश है। वसुंधरा ने जब ये बोला तो ऋषि उसे हैरानी से देखने लगा।
ईशान को मैंने आपके बारे में सब बता दिया है। वो जानता है कि आप उसके पिता हैं और डरने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आपके बेटे के सामने आपकी कोई गलत तस्वीर को नहीं रखा है। रात तक काफ़ी हो गई है, अब आपको जाना चाहिए, वसुंधरा ने कहा और बुक्स लेकर अंदर चली गई और दरवाज़ा बंद कर ली। ऋषि वहीं खड़ा उसकी बातों को सोचे जा रहा था। ऋषि गाड़ी के पास आया, उसमें रखे सारे सामान को देखा और चला गया गाड़ी लेकर वापस। क्या ऋषि वसुंधरा को फिर एक बार जाने देगा ऐसे? क्या वसुंधरा फिर से ऋषि से दूर हो जाएगी? जानने के लिए सुनिए अगले भाग में।